नमस्कार दोस्तों, स्वागते हमारे येट्यूट चैनल में दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आप छाती फुला कर हर जगह घुमोगे यह दुनिया जुख कर आपको शलाम करेगी जहां दोस्तों हर जगह आपके ही नाम का धिंडोरा होने वाले हैं जहां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आने वाले 5-10 दिनों का शमय आप सभी के जीवन काल के लिए कोई मामूली शमय नहीं है दोस्तों यह आपके जीवन को आपके भाग को बदलने वाले शमय होने वाले हैं जिहां दोस्तों और एसे समय सभी के नसीब में सभी के किस्मत में नहीं आते हैं। जिहां दोस्तों आप जाने अन जाने में आपसे यह गलती हो ही जाती है। आपसे दस दिनों के अंदर आप अपने जीवन काल को अपने हाथों से लिख सकती है। दोस्तों हम आपसे भी को बता दें कि यह समय सुक्र ग्रह का जो संचार है आपकी रासी से लाब भाव में है। और चंदरमा का जो दिरिष्टी है ढ़ाई दिनों में बदलने वाले हैं। जो कि दोस्तों आपके जीवन काल में आने वाले समय लाब की इस्ति में आने वाले हैं। और दोस्तों सूरी और बुद्ध पहले से ही आपके लिए बहुती लाप की इसती बना चुके हैं। साती सात दोस्तों हम आपको बता दे कि भगवान सनिदेव भी आपके रासी में उच अस्थान में बेठे हैं। जो कि दोस्तों आने वाले 5 से 10 दिनों तर उपर सही भगवान सनिदेप का किरपा आपके पूरे जिन्दिगी पर रहने वाले हैं। जहां दोस्तों आपको बता दें कि जहां गुरू और शुकरषनी का किरपा दृष्टी आपके जीवन काल में बन रही है तो दोस्तों एसे में राज योका नहीं बलकि दोस्तों महाभाग साली योका निर्मान हो गया है। जो कि दोस्तों आप सभी के जीवनकाल को बिलकुल ही बदलने वाले सावित होंगे जहां दोस्तों और एसे महतिपुन मोके हर किसी के जीवनकाल में नहीं आते हैं इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को आप बिलकुल ही ज्यान से सुनिएगा और जो गलती हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं दोस्तों आप इन्हें भूल कर भी मत किजिएगा जहां दोस्तों तो आई दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं दोस्तों जान लेते हैं कि यह समय आपको कौन-कौन से बड़ी गलती नहीं करनी है दोस्तों सबसे पहले जो शाबधानी आपके जीवन काल में है यह कि दोस्तों आने वाले 5-10 दिनों के अंदर आपके जीवन काल म आपको मिलने वाले हैं चाहें दोस्तों कोई भी सफलता मिली हो दोस्तों किसी को भी आपको छोटा नहीं समझना चाहिए जिहां दोस्तों क्योंकि दोस्तों भगवान सनेदेव और मालक्षमी की किरपा दृष्टी आपके उपर है तो दोस्तों आपको यश्रमे जो भी मोके म मिलने वाले हैं जो भी लाब मिलने वाले हैं दोस्तों उनमें आपको सबसे ज़्यादा और फ्रसंता दिखानी होगी जिहां दोस्तों या भगवान सनिदेप और मालक्षमी की सबसे बड़ी परिक्चा है आपके जीवनकाल में तो दोस्तों भगवान सनिदेप और मालक्षमी कि दिया हुआ कोई भी चीज अगर आपको यश्य में मिले कोई भी सफलता हो या फिर पन्नोती हो या फिर कोई भी मान शमान हो जो कि दोस्तों उन लोगों के दोरा मिले या फिर आपके ही जीवनकाल में ऐसे ही इस्तितिया के निर्मान हो जाए जहां पर आपको लाब हो तो आपको अपने जीवनकाल की सबसे बड़ी सफलता मानना है सबसे बड़ी कामयावी माननी है जिहां दोस्तों और दोस्तों आपको क्या करना है कि दोस्तों जब भी आपको कुछ कामयावी मिल जाए तो दोस्तों इनका धिंडोरा आपको कहीं पर भी नहीं पिटना है जिहां दोस्तों या आपकी जीवनकाल की सबसे बड़ी गलती हो जाएगी जिहां दोस्तों क्योंकि दोस्तों अक्सर आप लोग जानते हैं कि जब भी आपकी जीवनकाल में खुसिया आती है कोई तरिकी करने का समय आते हैं जब भी आपके जीवनकाल में अच्छे परिस्तिया का निर्मान हो जाए तो दोस्तों अगल बगल या फिर कुछ ऐसे आपके ही अपने ही लोग आपसे जरन की भावना से बहुत ही उथल पुथल करने लगते हैं वो चाहते हैं कि कब आपके ज जीवनकाल से या खुश खबरी छीज जाए तो दोस्तों ऐसे ही बड़ी गलती आपको नहीं करना है क्योंकि दोस्तों आपको बता दा कि जो आपके सत्रूं होते हैं जब दूस्मान होते हैं हमारे गरहों के लिए राहो केतु के समान होते हैं यह विपरित गरहों की तरह होते हैं तो दोस्तों कभी भी इन से दोस्ती नहीं करनी है जहां दोस्तों तो दोस्तों भूल कर भी आपको इन बातों को ध्यान रखना है कि आपको इन्हें लालज बिल्कुल भी नहीं देना है क कौन-कौन से कार आपके लिए भागी साली होंगे, आपके घर के माहुल में, परवारी जीवन में परतेक छेतर में, कौन-कौन से बड़े बदलाव होंगे, कौन-कौन से बड़े चमतकार होने वाले हैं, तो आन तक देखिएगा, आयों दोस्तों शुरू करते हैं कि आपके आने वाले इन दिनों में आपके जीवन के से बदलने वाले हैं, आपके से दिनो वद दिन तरकी करने वाले हैं दोस्तों आप सबे के जीवन के सबसे बड़ी काम्यावी इन दिनों में होने वाले हैं परन्तु दोस्तों यह समय आपका कर्तव यही है कि यह समय जो भगवान की किरपा से मिले हैं इसका आप सही से इस्तमाल करें और कौन से समय में आपको कौन सा कारे करने हैं ताकि दोस्तो दोस्तों आप पिछले कुछ समय से जिस सुकुन की तलास में थे आज उसे कर ही लेंगे लोगों के साथ आपका मधूर और सवग्यात्मक बहबार आपकी छवी को और अधिक निखारेगा कुछ नई योजनावी बनेगी और इने कारी रूप देने के लिए अनवी लोगा सहयोग भी रहेगा किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है जो कि आपके लिए फायदमन भी साबित होंगे कुछ नई विश्यों पर जानकारिया हासिल भी होगी जो आपके लिए बहुत ही इन्पोर्टेंट साबित होंगे आज किसी प्रिय समंधी अत्वा मित्र से मुलाकात होगी तता आपसी विचारों के आदान परदान से कई हाल भी मिलेंगे दिन की सुरुवात में ही अपने खास कारे को पुरा करने की कोशिस करें किसी वारिस अदस्य से आपकी मन पसंद उपहर मिल सकता है अनुवी लोगों के सानेद्द और मार दर्सन मिलेगा कोई बहुत बड़ी दुविदा दूर होने से मानसिक सुकुन रहेगा किसी पूरी योजना को क्रियामिंग करने के लिए सही समय है घर के बड़ी बुजर्गों के आसिरवात और सहयोग से घर में सुकुन भरा माहूल रहेगा दोस्तों जमिन जायदा समय देद कोई कार आटका हुआ है तो आज उस पर पुना काम सुरू हो सकता है अपने हिम्मत और बिल पावर से कई भी मुश्किलें कार को हल करने की छमता रखेंगे आज किसी मीडिया अथवा संपर सुत्रों तोरा कुछ एसी जानकरियां मिलेगी जिसे आपके काम आसान हो जाएंगे महिलाएं अपने घरेली तथा व्यवसाइक कारियों को सहलता और सललता से पूरा कर लेंगे अपने व्यक्तिगत कारियों पर भी उनका फोकस रहेगा संतान की पढ़ाई अथवा केरियर समंदित उचित परना मिलने से घर में उत्सा भरा माहोल रहेगा आत्मीक तथा धार्मीक गाति विदियों में कुछ समय जरूर विताएं किसे भी काम को करने से पहले दुसरों के अप्रिक्षा अपने मन की आवाज सुने आपकी अंतरात्मा आपको उचित रास्ते में बढ़ने की प्रना देगी विवाव को अपने केरियर समन्दित खुस खबरी मिलने की शामभावना है दोस्तों भगवान की किरपा से इसमें गिरिशिती बहुत ही साकार्तमा बनी हुई है पर्तु इसका उचित सत्प्योग करना आपकी कार्ण छमता पर निर्भर करता है काफी समय से रुके हुए परिवारी कार्यों को निप्टाने का उत्तन समय है आप प्रियासर हैं आपको अवसी सपलता मिलेंगे दोस्तों इनके साथ साथ आपको इन दिनों में कुछ शाबधानिया भी रखने की जरुत है तभी आप अपने आत्म विश्वास को आगे बढ़ा पाएंगे यहां समय बहुत ही मेहनत करने का है दोस्तों के साथ व्यर्थ की गत्ती विदियों में अपना समय नश्टना करें आपने कार्यों को ही प्रयत्मिक्ता दें इसे में आपकी कार्य सुगंता से पूरे होते जाएंगे यह भी ध्यान रखने की जरुरत है कि जल्दवाजे में लिया गया कोई फैसला गलत भी हो सकता है इसलिए बहुत ही साबधानी और साहिता रखने की जरुरत है अब अपने व्यक्तिगत कार्य को नदर अंदाज करके दूसरों के सहयोग में समय लगा सकते हैं जिससे आपके ही काम अधूरे रह जाएंगे थोड़ा स्वार्थी भी बना रहना जरूरी है आपका कोई वैपसाइक सापना सकार होने वाला है जल्दी ही कोई उपलब्दी हासिल होगी अपने अथक परियास और योगता दोरा अपने कार्य को उचित तरीके से कर पाएंगे कमिस्ट तथा वीमा समन्दित कार्य में भी उमीद से ज़्यादा सफलता मिलने के योग है पर्तु साज़दारी से समन्दी वैपसा में अधिकतर निरने आपको ही लेने पड़ेंगे जो की उचित भी रहेंगे सरकारी काराले में पबलिक के साथ किसी सित्ती में भी ना उल्ज हैं और ना आपके लिए मुसीवत खड़ी हो शकती है दोस्तों आपके वहीं बात कर लेते हैं लव लैप की आविवाइद व्यक्तियों की विवाद समय अच्छा रिष्टा आने की शांभावना है परिवारी सदस्यों की वीज बहतरिन सम्मान जसर रहेगा परिवार में सुख सांती पून माहौल रहेगा लव पार्टनर की आपके प्रतिस सहयों और सम्मान की भावना रहेगी दोस्तों आपके स्वास्त के बार में बात करें तो अत्यदिक काम की वज़े से पेरो में दर्दवा सूजन जैसी समस्या रहेगी समय समय पर आराम भी लेना अत्ती आवस्यक है हलकी फुलकी खासी जुकाम वबुखार जैसी स्थी रह सकती है लापार्वेना करें तो अचित इजलाज लें स्वास्तर ठेक रहेगा कभी कभी आप अपने आत्म विश्वास्वा मनोवल में कमी महशूष कर सकती है दोस्तों आपके घर में धन से समंदित कोई परेशानी चल रहा है तो दोस्तों भगवान गनेश का पूजन करें बुद्वार के दिन भगवान गनेश को मोदग या लड़ूगों का भोग लगाएं और अथर रसीष का पाठ करें इसके बाद मालक्षमी का विदी विदान से पूजन कर उन्हें गुलाब की माला चड़ाएं और खीर का भोग लगाएं एवान उनसे अपने कल्यान के लिए प्रात्ना करें आपके शवी मनो कमना पूर्ण हो जाएंगे दोस्तों आप बात करें तब का भागिसाली रंग और भागिसाली अंक क्या है दोस्तों आपका भागिसाली रंग ओरेंज है और भागिसाली अंक छे है दोस्तों मालक्षमी और सनिदेव का आशिरवाद आप सभी को प्राप्त हो सच्चे दिलशे कमेंड बॉक्स में जय मलक्षमी जय सिनिदेव जड़ू लिखें वीडियो को लाइक सेर जरूर करें धन्यवाद